हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सारे? आशा करता हूँ सभी को ठीक होंगे, दुरुस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। स्वागत है आप सभी का ई अकेडमी एजुकेशन में, जो कि आपको देता है आपकी बेस्ट है Defence एजुकेशन। ओके, सारे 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 एग्जाम्स में जो भी आपके वन डे एग्जाम्स होते हैं उसके लिए आपके सामने ही मैं ये एक टाइम टेबल लेके आया हूँ जो कि आपको समझना है। ये आपके हमारे चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे दो सेशंस होते हैं, एक होता है आपका मॉर्निंग सेशन और एक होता है आपका इवनिंग सेशन। मॉर्निंग सेशन आपका Reasoning के लिए होता है और ये आपके दस बजे से ग्यारह बजे तक आपके राकेश सर लेते हैं, और आपका जो Static G.K का सेशन है आपके ग्यारह बजे से बारह बजे तक होता है, जैसे आपके Ranbir Sir यानी मैं लेता हूँ। General Science के सेशन आपके पाँच बजे से छः बजे तक शाम को होते हैं, जैसे आपके एक एक्सपर्ट एजुकेटर लेते हैं। फिर आपका एक इंग्लिश का सेशन होता है, जैसे आपके छः बजे से सात बजे तक आपकी Pooja Ma'am लेती हैं। उसके बाद आपके History, Polity और बाकी सब्जेक्ट की क्लास होती है आपके सात बजे से आठ बजे तक, जैसे मैं आपके Ranbir Sir लेता हूँ। Academic Chemistry की क्लास होती है जो आठ बजे से नौ बजे तक होती है, जैसे मैं सॉरी आपके Lorika ma'am लेती हैं। और एन सी ई आर टी की मैथ्स होती है आपकी नौ बजे से दस बजे तक, जैसे आपके Rakesh Malik sir लेते हैं रात को। तो आप इन सेशंस को ज़रूर अटेंड करें, ज़रूर इन सेशंस में आएँ। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप अपने पास रखिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो इन क्लासेस को अटेंड करने में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बस आपको एक चीज़ करनी है कि आपको इन्हें लाइक करना है सेशंस को, शेयर करना है सेशंस को, एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना है, ताकि हमें भी यार एक वो मिले ना प्रोत्साहन कि हाँ यार बच्चे हमारे से पढ़ रहे हैं, हमारी भी उनके एक कह सकते हैं कि इट्स क्या कह सकते हैं कि इट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी कि बच्चे हमारे साथ इतना भरोसा कर रहे हैं, तो लेट्स डू वन थिंग और खेलें। ओके, क्लियर होगा मेरे ख्याल से। तो चलिए अब आपका एक जो मॉडर्न History में पढ़ रहे थे उसका एक और टॉपिक शुरू करते हैं, EUROPEANS IN INDIA। देखिए जो यूरोपियंस थे वो भारी तादाद में हिंदुस्तान में आए, क्योंकि हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया ऐसी नहीं कहते थे। हिंदुस्तान के पास सोना, हिंदुस्तान के पास हीरे, अशरफियाँ, ये सब तो था ही। उसके साथ साथ इंडिया के पास अपॉर्चुनिटी थी। इंडिया को आज भी जब हम लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी कहते हैं तो अब तो और कहते होंगे, इंडिया था लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी। देखिए होता क्या था कि यहाँ पे एक आपके वास्को डी गामा, जिन्होंने इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लिए एक छोटा रूट ढूंढा आपके साउथ अफ्रीका से घूम के, वो इंडिया में आए तो उन्होंने ब्लैक पेपर यानी जो हम काली मिर्च कहते हैं वो खरीदी, और उसके जब जाके उन्होंने यूरोप में बेचा तो उन्हें साठ गुना प्रॉफिट हुआ। साठ गुना, यानी एक रुपये की चीज़ उन्होंने साठ रुपये में वहाँ बेची। तो एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी इनको देखी। पहले ही आपके जो अरेबियंस होते थे उनसे ट्रेड करते थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने अब डायरेक्ट ट्रेड करना शुरू करा। तो उसी को देखते हुए सारे यूरोपियंस इंडिया में आने शुरू करें।
अगर मैं यहाँ आपको दिखाऊं तो जो आपके यूरोपियंस और इंडियंस थे उनका एक कमर्शियल हिस्ट्री थी बहुत पहले से, लेकिन वो एक बिचौलिए से काम करते थे। वो बिचौलिए यानी जो आपके मिडिल मैन थे वो थे आपके अरेबियंस, यानी इंडियंस पहले अरेबियंस को बेचेंगे, अरेबियंस आपके इंग्लिश को, यानी आपके यूरोपियंस को। अगला, बट ये पंद्रहवीं सेंचुरी में हुआ ये कि इंडिया एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन की तरह दिखने लगा यूरोपियंस को, क्योंकि अब उन्हें रूट पता चलने लग गए थे। ठीक है, पहले तो जो यूरोपियंस उनके सिर्फ यहाँ पे कमर्शियल इंटरेस्ट है, लेकिन जब इन्हें पता लगा कि अगर हम अपने कमर्शियल इंटरेस्ट को और बेहतर करना चाहते हैं तो हमें यहाँ पे पॉलिटिकली भी इन्वॉल्व होना पड़ेगा, हमें इन्हें राज करना पड़ेगा, तभी हमारे जो कमर्शियल इंटरेस्ट है वो बेहतर होंगे। तो उसके बाद ये आपके पॉलिटिकल अफेयर्स में भी घुसने लग गए। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे अपनी कॉलोनीज यानी यहाँ पे अपने लोगों को बसाया, यहाँ पे अपना पूरा राज करा, ठीक है, जिससे जो आपकी यूरोपियन पावर से उनके बीच में बड़े ही मुठभेड़ हुई, बहुत ज़्यादा आपके घमासान हुए, उनके बीच में आपकी लड़ाई हुई। किसके लिए? आपके जो कमर्शियल गेन्स यानी बिजनेस के लिए, और आपके पॉलिटिकल गेन्स यानी यहाँ पे राज करने के लिए। और अल्टीमेटली लास्ट में जो ब्रिटिश थे, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा चालाक थे, उन्होंने यहाँ पे अपना रूल एस्टैब्लिश कर लिया हिंदुस्तान में। ब्रिटिश ने अपना रूल एस्टैब्लिश कर लिया हिंदुस्तान में। हमें मेनली पांच यूरोपियन कंपनीज के बारे में पढ़ना है, पांच यूरोपियन कंपनीज के बारे में हमें पढ़ना है जिन्होंने अपना ट्रेडिंग सेंटर इंडिया में लगाया था। और देखिए सबका जो कोस्ट जो होता था ना एक लोकेशन, वो कोस्टल इंडिया होता था। क्यों? क्योंकि पहले प्लेन्स वेन्स होते नहीं थे तो सारे आपके कोस्ट से ही आते थे और कोस्ट से ट्रेड होता था, इसलिए सब सारे सेंटर्स आपके कोस्टल इंडिया में ही ज़्यादातर होते थे। एक एक करके हम सारी जो कंट्री जो कंपनीज है उनके देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे उनके कंपनी का नाम, फिर जो हेडक्वार्टर उनका वो, और फिर वो कौन से साल में उनकी स्थापना हुई वो देखेंगे। अगला, सबसे पहले थी आपकी कौन सी? पोर्टुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी। सबसे पहले थी आपकी कौन सी? Portuguese East India company. इसने अपना जो आपका हेडक्वार्टर था वो आपके कोचिन में लगाया, और बाद में इन्होंने अपना जो हेडक्वार्टर था वो गोवा में शिफ्ट कर लिया। ये चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे। पहली बात जो पोर्टुगीज थे ये फर्स्ट टू कम, यानी सबसे पहले ये आए, सबसे पहले आने वाले, और उसके बाद ये लास्ट टू गो थे, last to go, first to come and last to go. Portuguese East India Company ये गोवा में थे सबसे पहले, ये सबसे पहले यहाँ आए इंडिया में, और ये सबसे लास्ट में इंडिया से गए। ये first to come and last to go थे, first to come and last to go. कौन? आपके पोर्टुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी, और ये आपके चौदह सौ अट्ठानवे में आए हिंदुस्तान में। और ये कब गए आपके? उन्नीस सौ इकसठ में। उन्नीस सौ इकसठ में जब आपका ऑपरेशन विजय के तहत जब आपका गोवा को लिबरेट करा गया along with Goa and Daman and Diu, तब ऐसे लिबरेट करा गया। उसके बाद आती है आपकी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। देखिए आई तो पहले आपकी डच थी, लेकिन सबसे पहले factory English East India Company ने एस्टैब्लिश करी। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इन्होंने सबसे पहले फैक्ट्री आपके सूरत में लगाई, उसके बाद आपके बॉम्बे में, फिर आपके मसूलीपट्टनम में, मद्रास में, बाद में इन्होंने कोलकाता को अपना बेस बना लिया, यानी बंगाल में इन्होंने अपना दबदबा जमा लिया, क्योंकि बंगाल बहुत एक अच्छा रीजन था, बहुत फर्टाइल था, वहाँ पे आपके डेल्टास बहुत ज़्यादा थे, एलुवियल सॉइल बहुत ज़्यादा थी, जूट की प्रोडक्शन होती थी, हैंडीक्राफ्ट बहुत इंपॉर्टेंट था, कपड़ा बहुत अच्छा बनता था वहाँ पे, प्लस खाना पाना बहुत अच्छे से उगता था। तो इसलिए इन्होंने बंगाल को अपना पूरा एरिया बना लिया। और ये 1600 में इन्होंने अपनी कंपनी के एस्टैब्लिशमेंट करी, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की। उसके बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी आई, सबसे पहले तो ये आपकी पुलिकट में इन्होंने लगाई, उसके बाद ये नागापट्टिनम में लगाई, उसके बाद ये हुगली में आके बस गए। और ये 1602 में 1602 में इन्होंने अपनी फैक्ट्री की स्थापना करी। डैनिश यानी आपके डैनिश का मतलब क्या हुआ आपका Denmark, Denmark, Denmark East India Company, ये 1616 में इन्होंने अपनी फैक्ट्री लगाई, ठीक है। और यह आपके ट्रंकाबार में इन्होंने और बाद में सीरमपुर बंगाल में लगाई। और ये जो डैनिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी ये फर्स्ट टू गो थी, यानी सबसे you know कह सकते हैं कि सेकंड लास्ट आई और सबसे पहले चली गई, क्योंकि इनका बिजनेस हो गया तो इन्हें पता था कि यहाँ पे लड़ाई होनी है। इन्होंने अपना सारा बिजनेस आपके इंग्लिश को बेचा और ये फिर वापस आपके वतन लौट गए। उसके बाद आती है आपकी French East India Company. French की ईस्ट इंडिया कंपनी, इन्होंने अपनी सूरत में सबसे पहले फैक्ट्री लगाई, फिर ये पौंडीचेरी में सिमट के रह गए। इसलिए जब आप आज पौंडीचेरी जाएंगे तो पौंडीचेरी में आपको फ्रेंच इन्फ्लुएंस बहुत दिखेगी। और ये सोलह सौ चौंसठ में आए थे, यानी ये आपके लास्ट टू कम थे, ये सबसे आखिर में आई है, last to come, last to come. कौन? French East India Company, French East India Company. Okay, अगला सवाल जो अगला हमें पढ़ना है, अब एक एक करके जो सारी आपकी यूरोपियन पावर्स है उनके बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, उनके बारे में समझते हैं। सबसे पहले तो कौन है आपके पोर्टुगीज। वास्को डी गामा ने आपका जो केप ऑफ गुड होप था, अगर आप साउथ अफ्रीका को अगर आप अफ्रीका के महाद्वीप को देखेंगे तो ये वाला जो रास्ता है ना, ये वाला जो मैं ऐसे बना रहा हूँ डॉटेड, ये आपका केप ऑफ गुड होप था। ये तो ये वाला रास्ता जब वास्को डी गामा को पता चला, जिससे ये यूरोप से इंडिया जा सकते थे, उसकी वजह से इनके ये बहुत जल्दी जाने लगे, वरना पहले इन्हें बड़ा घूम के आना पड़ता था। और उसके बाद एक कालीकट पहुंचे, उसके बाद एक कालीकट पहुंचे चौदह सौ अट्ठानवे में। कैलीकट में जो उस टाइम के आपके हिंदू रूलर थे जिनका नाम था इसका जमोरिन, उन्होंने इनका welcome करा, लेकिन जो अरब से उन्होंने कहा कि आप इनको मत बुलाइए क्योंकि इनकी हमें नीयत पता है कैसे हैं। लेकिन जमोरिन मानी नहीं, क्योंकि पैसे के सामने सब अंधे हो जाते हैं। पोर्टुगीज जो थे यानी आपके पोर्टुगली, उन्होंने अपना जो ट्रेडिंग स्टेशन था, यानी ट्रेड करने के लिए एक तरीके से आप पोस्ट कह सकते हो, आपकी फैक्ट्री कह सकते हो, एक आपका सेंटर कह सकते हो, इन्होंने तीन जगह लगा लगाया। पहले तो आपका कैलिकट में ट्रेडिंग स्टेशन बनाया जहाँ पे ट्रेड करते थे, कैनोनो में लगाया, कैनानोर में, और दूसरा आपका तीसरा आपके कोचिन में लगाया।
इनिशियली यानी सबसे पहले कोचिन पोर्टुगीज की यानी पोर्टुगलियों की कैपिटल थी, यानी आपकी राजधानी थी हिंदुस्तान में, लेकिन बाद में इसे गोवा को बना दिया गया। बाद में इन्होंने गोवा को अपनी राजधानी बना दी। यानी सबसे पहली कैपिटल आपकी कौन सी थी? कोचिन। लेकिन बाद में इन्होंने अपनी राजधानी गोवा को नियुक्त करा। बाद में इन्होंने अपनी राजधानी गोवा को नियुक्त करा। सबसे पहले जो गवर्नर आपके, यानी सबसे पहले जो आपके शासक आपके पोर्टुगीज के इंडिया में थे, वो थे आपके फ्रांसिस्को डे एल्मेडा। और इन्हें आपके पॉलिसी ऑफ ब्लू वाटर के लिए क्रेडिट दिया जाता है। देखिए क्वेश्चन आएगा कि पॉलिसी ऑफ ब्लू वाटर कौन लेकर आया था, आपको लिखना है पोर्टुगीज। अब ये क्वेश्चन आता है कि हाँ पोर्टुगीज का कौन, तो आप बोलेंगे फ्रांसिस्को डे एल्मेडा। इसमें क्या होता था, इन्हें पता था कि अगर हमारे को अच्छे से ट्रेड करना है इंडिया के साथ तो हमारे को अरब्स को हटाना पड़ेगा। तो इन्होंने क्या करा, ब्लॉटर ब्लू पॉलिसी के तहत कि जो अरब शिप्स थी, अरब जो आपके आपके जो गुड्स आते थे ट्रांसपोर्ट, उन पर कब्जा करा, उनको अटैक करा और उन्हें ट्रेड नहीं करने दिया हिंदुस्तान के साथ। और अब बाजी उल्टी होगी, अगर अरब्स को इंडिया के साथ ट्रेड करना है और वो भी साउथ से, तो वो उन्हें पोर्टुगीज के थ्रू करना पड़ेगा, वरना वो ट्रेड नहीं कर पाएंगे। तो बिल्कुल ही बाजी इन्होंने पलट दी, बाजी बिल्कुल पलटी, तो अरब्स को भी समझ में आ गया कि हाँ अब हमारा दबदबा खत्म हो चुका है। तो यही कहलाती है आपकी पॉलिसी ऑफ ब्लू वाटर, जिसके लिए क्रेडिट आपके फ्रांसिस्को डे एल्मेडा को दिया जाता है। किसे? आपके फ्रांसिस्को डे एल्मेडा को। ओके, अगले थे आपके कौन? Alfonso de Albuquerque. Alfonso de Albuquerque, इनके नाम पे ही आपका जो अल्फांसो आम है ना वो रखा गया है। ये आपके दूसरे गवर्नर बने आपके पोर्टुगीलियों के, आपके हिंदुस्तान में 1509 में। इन्होंने पॉलिसी ऑफ इंपीरियलिज्म, यानी हम इंपीरियलिस्ट हैं, हम यहाँ पे शासक बनने आए हैं, हम यहाँ पे पूरे अच्छे तरीके से कंट्रोल करने आए हैं, ये इन्होंने पॉलिसी लिखा है। 1510 में इन्होंने बीजापुर का जो आपका सुल्तान था, जो आपका राजा था, उससे गोवा को कैप्चर करा और फिर इन्होंने गोवा को अपनी कैपिटल बना लिया, किसकी? जो पोर्टुगीज सेटलमेंट थी इंडिया में। एल्बॉर्क ने एक फोर्ट भी बनाया कोचिन में। इन्होंने जो इनके लोग थे पोर्टुगीलियों के, उन्हें इनकरेज करा कि आप भारतीय औरतों के साथ शादी करें। और इन्होंने मलक्का जो स्ट्रेट है आज के टाइम पे, आपका मलक्का का एरिया, और आपका सेलोन, सेलोन आपका श्रीलंका का पुराना नाम है, श्रीलंका, उसे भी कैप्चर करा। मलक्का और आपके किसे? श्रीलंका को इन्होंने कैप्चर करा। मलक्का और आपके श्रीलंका को इन्होंने कैप्चर करा। Martin Alfonso de sorry Martin Alfonso de Souza, ये आपके पोर्टुगीज गवर्नर बने आपके 1542 में। इन्होंने आपके एक जीसस ट्रेन थे, इनका नाम था फ्रांसिस्को जेवियर, ये हिंदुस्तान में आए एक साथ। और तब तक, ठीक है, तब तक पोर्टुगीज आपके दीव, आपके दमन दीव वाला दीव और आपके बेसेन को कैप्चर कर चुके थे।
पोर्टुगीज पावर आपकी सोलहवीं सदी में डिक्लाइन होने लग गई। क्यों? उसका कारण हम देखते हैं। क्योंकि 1631 में हुगली को ये हार जाते हैं आपके मुगल नोबल ऑफ शाहजहाँ को, यानी एक आपके जो शाहजहाँ थे उनके एक आपके नोबल थे, यानी उनके एक आपके कोर्ट के आदमी थे, उनकी तरफ ये आपका हुगली हार जाते हैं, यानी बंगाल का एक मेन एरिया। 1661 में बॉम्बे को इनको देना पड़ा दहेज में आपके चार्ल्स टू को, जो इंग्लैंड के एक, एक आपके प्रिंस थे, आपके युवराज थे, ठीक है, क्योंकि जो इंग्लैंड के प्रिंस चार्ल्स टू थे उन्होंने आपकी एक जो पोर्टुगीज किंग थे उस टाइम पे उनकी बहन से शादी करी थी, तो इसलिए दहेज में आपको ये बॉम्बे देना पड़ गया। और you know Bombay को चार्ल्स टू जो ऑफ इंग्लैंड, जो कि युवराज थे इंग्लैंड के, उन्होंने इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को I think 100 pound या आपके 10 पाउंड पर ईयर की लीज पे दे दिया, और लीज बहुत लंबे समय के लिए। सत्रह सौ उनचालीस में मराठा ने आपके बसेन को कैप्चर कर लिया और पोर्टुगीज के हाथ से एक और चीज़ चली गई। बाद में पोर्टुगीज बहुत कुछ हारे वारे, लेकिन पोर्टुगीज के बाद एंड में सिर्फ गोवा, दीव और दमन ही बचा, जिसको इन्होंने टिल 1961 रिटेन करा, जब तक आपका ऑपरेशन विजय होकर इन्हें धक्के मारकर बाहर निकाला नहीं गया बाय इंडियन Army और आपका इंडियन पुलिस। ओके, क्लियर है ये पोर्टुगीज, पोर्टुगीज ने क्या करा क्या नहीं करा, क्या ये सब कुछ क्लियर है आपको? ठीक है, क्लियर है आपको क्या करा क्या नहीं करा पोर्टुगीजों ने हिंदुस्तान में, क्लियर है आपको? क्लियर है। अगला, जो आपकी डच थे, डच ईस्ट इंडिया कंपनी आपके 1602 में स्थापित हुई, लेकिन पहले आप पहले गए थे। इन्होंने अपनी सेटलमेंट्स को आपके मसूलीपट्टनम, पुलिकट, सूरत, कराईकल, नागापट्टिनम, चिनसुरा, कासिम बाजार आपके आज के टाइम पे आपका बांग्लादेश में, बारानगोर, पटना, बालासोर और आपके कोचिन जैसी जगहों पे लगाया। सत्रहवीं सदी में इन्होंने पोर्टुगलियों को हराया, ठीक है, और यूरोपियंस में से जो और पावर्स थी उसमें सबसे ज़्यादा डोमिनेंट ये अपने आप को कहलाने लग गए ईस्ट में, यानी आपके पूरब में, ठीक है। पुलिकट इनके ट्रेडिंग का मेन सेंटर था और बाद में इसे नागापट्टिनम से रिप्लेस कर दिया गया। सत्रहवीं सदी के बीच में इनकी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, से थोड़ी मुठभेड़ होती है। एंग्लो डच राइवलरी, यानी इंग्लिश और आपकी डच की जो आपकी राइवलरी थी, डच कहाँ के थे आपके नेदरलैंड्स के, उस टाइम पे हम इसे डच लैंड भी कहते थे। सात दशकों तक ये राइवलरी चली और बाद में बैटल ऑफ बदेरा होता है जिसमें डच बहुत बुरी तरह हार जाता है, और ये आपका बैटल ऑफ बदेरा आपके सत्रह सौ उनसठ में होता है। सत्रह सौ उनसठ में आपका बैटल ऑफ बदेरा होता है जिसमें डच बहुत बुरी तरह हार जाते हैं और उसके बाद डच की भी पावर कम हो जाती है हिंदुस्तान में। ये हो गया आपका डच।
अगले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो कौन है आपके इंग्लिश। यूरोपियन जब हिंदुस्तान में आए तो इंग्लिश पीछे रहना नहीं चाहते थे, इसलिए 1600 में इंग्लिश ने अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करी। कैप्टन विलियम हॉकिंस आपके पहुँच गए जहांगीर के कोर्ट में कि हमें एक फैक्ट्री खोलने दीजिए सूरत में। 1612 में जहांगीर ने, क्योंकि आपके एक इंग्लिश डॉक्टर ने इन्हें ट्रीट करने में हेल्प करा था, तो इन्होंने एक फरमान दिया जिसमें यह कहा गया कि हाँ आप एक टेम्परेरी फैक्ट्री या एक सेटअप लगा सकते हैं सूरत में अपना। सर थॉमस रो जहांगीर के कोर्ट में फिर से आते हैं, जेम्स वन जो उस टाइम पे महाराजा थे आपके इंग्लैंड के, उनके एक एम्बेसडर बन के 1615 में, ताकि आप हम एक ट्रेडिंग सेंटर्स लगा सकें देश के दूसरे हिस्सों में भी। देखिए उस टाइम पे क्या था कि इंटरनली नॉर्थवर्ड्स इंडिया में कोई नहीं गया था, तो इन्होंने ट्रेडिंग सेंटर्स अब इंडिया के डेप्थ में घुस के लगाने लग गए। 1619 में इन्होंने अपनी फैक्ट्रियां आगरा, इलाहाबाद, बड़ौदा और ब्रोच जैसी जगहों पे भी खोली और कंपनी ने बॉम्बे को एक्वायर करा चार्ल्स टू से ऑन लीज। एक बहुत ही लंबे समय की लीज के लिए इन्होंने बॉम्बे को एक्वायर कर लिया चार्ल्स टू से, और वो एक बहुत ही कम मूल्य पर बहुत ही एक लंबे समय के लिए। ठीक है, आपके फ्रांसिस डे एक इंसान थे जिन्होंने एक आपका मद्रास, ठीक है, आ, की स्थापना करी आपके 1639 में। उससे पहले आपका ये शहर नहीं, एक आपका पूरे प्रांत कहलाता था, जहाँ पे आपका फोर्ट सेंट जॉर्ज को बनाया गया। 1690 में जॉर्ज आपके जॉब चार्नॉक ने एक आपकी फैक्ट्री एस्टैब्लिश करी आपकी सुतानती ने। जमींदारी यानी कि वहाँ का आपका ज़मींदार का मतलब एक तरीके से जो लैंड बैंक है वो सारा आपका ज़मींदार के पास है। अब हुआ क्या कि जब जॉर्ज और आपके चार्नॉक ने आपके सुतांती में फैक्ट्री एस्टैब्लिश करी, उन्होंने ये भी करा कि सुतांती, कलिकता और आपके गोविंदपुर की जो ज़मींदारी थी वो सारी आपकी इंग्लिश ने एक्वायर कर ली 1698 में। बाकी के चल के ही आगे चल के ही ये तीन गांव जो थे सुतांती, कलिकता और आपके गोविंदपुर, ये आगे चल के आपका कोलकाता बना, जहाँ पे आपका इन्होंने कमेमोरेट करने के लिए फोर्ट विलियम भी बनाया। कोलकाता आगे चल के आपकी ब्रिटिश इंडिया की कैपिटल भी बनेगा, बाद में वो 1912 में दिल्ली से रिप्लेस हो जाता है। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी आपकी अपनी एग्जिस्टेंस में रहती है टिल 1858, ठीक है, उसके बाद ये ब्रिटिश क्राउन यहाँ पे आपका रूल करने लग जाता है। अगले थे आपके कौन, डैनिश। दानिश आपके अगले थे। जब EUROPEANS IN INDIA में आए, जब EUROPEANS IN INDIA में आए तो नेदरलैंड्स ने पार्ट लिया आपके ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ में। जब आपके EUROPEANS IN INDIA में आए तो नेदरलैंड्स ने पार्ट लिया आपके ट्रेडिंग एक्टिविटी में, ठीक है। और सॉरी यहाँ पे आपके डैनिश होगा, नेदरलैंड्स हम पढ़ चुके हैं ना, डच। जो डैनिश डिपार्टमेंट था आपका ट्रेंकोबार में, जो आपका डैनिश के जो आपके सेटलमेंट थी आपके ट्रेंकोबार में, ठीक है, जिसका टाइम पे आज, जो आज को हम आज के टाइम पे आपका थरंगमबडी कहते हैं तमिलनाडु में, वो 1620 में एस्टैब्लिश हुआ। एक और इंपॉर्टेंट डेनमार्क की जो सेटलमेंट थी वो थी आपकी सीरमपुर बंगाल में, ठीक है, जिसे ये हेडक्वार्टर इन्होंने बनाया अपना इंडिया में। इंग्लिश ने इनकी सारी जो भी सेटलमेंट थी वो खरीद ली आपके 1845 में और फिर वापस अपने वतन डेनमार्क लौट गए। जैसे मैंने बताया था ये one of the last to come and the first to go थे। सबसे आखिर में आते हैं कौन आपकी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसे सोलह में आपके कॉलबर्ट ने बनाया। जो इनकी पहली फैक्ट्री थी वो आपकी सूरत में फ्रैंकोइस मार्टिन द्वारा स्थापित करी गई सोलह सौ अड़सठ में। एक और फैक्ट्री इन्होंने मसूलीपट्टनम में भी बनाई। सोलह में पौंडीचेरी को की स्थापना करी गई आपके फ्रांकोइस मार्टिन द्वारा, और ये पहले गवर्नर भी थे फ्रेंच के हिंदुस्तान में। अदर फ्रेंच फैक्ट्रीज लाइक आपकी माहे, कराईकल, आपके चंद्रगौर, ये आगे चल के आपके सारे पुडुचेरी बने, ठीक है, इन्होंने यहाँ पे स्थापित करी। अब फ्रेंच हो गए, लेकिन था क्या कि फ्रांस की यूरोप में अगर हम देखें तो यूके एंड फ्रांस की राइवलरी वहाँ थी, और वो राइवलरी जो थी वो इंडिया में भी आई। इसलिए तीन युद्ध होते हैं, तीन युद्ध होते हैं आपके, पहले, दूसरे और तीसरा Anglo French wars, Anglo French war जिन्हें हम आपका कर्नाटक युद्ध भी कहते हैं, एंग्लो फ्रेंच कॉन्फ्लिक्ट यानी जिन्हें हम आपका कर्नाटक वॉर्स भी कहते हैं। देखिए जब आपका मुगल जो सल्तनत थी जब वो गिरने लगी, ठीक है, मुगल सल्तनत जब आपकी गिरने लगी हिंदुस्तान में, तो हुआ क्या, ठीक है, हुआ क्या कि जो दक्कन का रीजन था उसने मुगल रूल से आपकी आज़ादी प्राप्त कर ली, ठीक है, आपके निज़ामुल मलिक से। और जो कर्नाटक जो रीजन था, यानी जो आपका कर्नाटका का जो आपका दक्कन रीजन था, उसे निज़ाम के डोमिनियन बना दिया गया, यानी वो उसने निज़ाम ने पूरी तरीके से कंट्रोल कर लिया। ये जो तीन कर्नाटक युद्ध हुए आपके, ये जो तीन आपके कर्नाटक के युद्ध हुए, इसमें जो तो जो दूसरा था ना, केवल वही आपके डोमेस्टिक रीजंस की वजह से हुआ, बाकी जो दो थे पहले और तीसरे, वो जो आपकी भारी यूरोप में जो चीज़ हो रही थी उसके वो इफेक्ट आपको यहाँ पे आया। पहले और जो तीसरा जो आपका युद्ध था एंग्लो फ्रेंच कॉन्फ्लिक्ट, वो आपकी यूरोप में जो चीज़ हो रही थी उसका यहाँ पे इफेक्ट हुआ। ओके, एक सेकेंड होल्ड करेंगे। ओके, अब पहला कर्नाटक का जो वॉर था आपका, या जो एंग्लो फ्रेंच वॉर था, वो आपका 1740 से लेकर 1748 तक हुआ, ठीक है।
1740 में जब आपका ऑस्ट्रियन वॉर ऑफ सक्सेशन, देखिए ऑस्ट्रिया एक अलग देश बन गया और कौन उसे सक्सीड करेगा, यानी किस देश का हिस्सा बनेगा, वो, वो उसके लिए एक वॉर ब्रेकआउट हो गया आपके यूरोप में। इंग्लैंड और फ्रांस आपके राइवल्स बन गए। फ्रांस ने आपके मद्रास को अटैक करा और उसको घेर लिया। इन्होंने एक कर्नाटिक नवाब थे उसकी Army को भी हराया आपके सेंट थॉमस में, ठीक है। जो और इस बैटल में लड़ने वाले कौन थे आपके फ्रेंच गवर्नर डुप्लेक्स। जब आपको Australian succession war, Austrian succession war खत्म होता है तो वहाँ पे एक आपकी ट्रीटी ऑफ एक्स ले चपैल होती है 1748 में, और इसी से के साथ आपका पहला एंग्लो फ्रेंच वॉर भी खत्म हो जाता है। यानी जो यूरोप में हो रहा है उसकी वजह से आपका यहाँ पे वॉर हुआ और वहाँ पे ट्रीटी हुई तो यहाँ पे भी वॉर खत्म हो गया, यानी कुछ भी ऐसा कुछ नहीं था। अगला सेकेंड एंग्लो फ्रेंच वॉर आपका सत्रह सौ उनचालीस से, सॉरी, सत्रह सौ उनचालीस से लेकर सत्रह सौ चौवन तक होता है। जो आपके फ्रेंच गवर्नर थे आपके पौंडीचेरी के डुप्लेक्स, उन्होंने मुजफ्फर जंग जो कि हैदराबाद का एक आपका नवाब था और आपका चंदा साहिब जो कि आपके अरकोट के आपके राजा थे, उनके साथ ये एक, अ, क्या करा कि एक, अ, एक पैक्ट करा कि हम आपका जो सिंहासन पर बैठने का आपका हक है उसको पूरी तरह सपोर्ट करते हैं आरकॉट और आपके हैदराबाद का, ठीक है। पहले तो फ्रेंच जीत रहा था, पहले तो आपका फ्रेंच जीत रहा था, लेकिन फिर जब आपके रॉबर्ट क्लाइव आते हैं ना तो इंग्लिश एक बहुत ही आसान जीत ले लेता है। दूसरा कर्नाटिक वॉर कंक्लूड हुआ आपके ट्रीटी ऑफ पौंडीचेरी के बाद, जिसे हम आपको ट्रीटी ऑफ गडो भी कहते हैं, क्योंकि डुप्लेक्स इतनी बुरी तरह हारे थे कि जो नए फ्रेंच गवर्नर थे वो आपके लॉर्ड गोडो बन गए थे। कौन? आपके गोडो, ठीक है। और जो नए फ्रेंच गवर्नर थे उन्हें डुप्लेक्स ने रिप्लेस, उनको जो आपके फ्रेंच गवर्नर थे आपके डुप्लेक्स उन्हें रिप्लेस कर दिया गया था इस सत्रह सौ चौवन में। अगला तीसरा कर्नाटक युद्ध, तीसरा कर्नाटक का युद्ध या एंग्लो फ्रेंच वॉर आपका सत्रह सौ अट्ठावन से लेकर सत्रह सौ तिरसठ तक हुआ। जो तीसरा कर्नाटक का युद्ध था वो आपके, अ, you know उस जो सात जो आपका सेवन ईयर वॉर था आपका सत्रह सौ छप्पन से लेकर सत्रह सौ तिरसठ तक, उसकी वजह से आपका तीसरा कर्नाटक का युद्ध होता है। यानी युद्ध आपका यूरोप में हो रहा है लेकिन इफेक्ट उसका यहाँ पे भी आ रहा है। फ्रांस के जो ट्रूप्स थे उन्होंने काउंट डे लैली जो उस टाइम पे आपके Army जनरल थे फ्रेंच के, उनके अंडर फोर्ट सेंट डेविड को कैप्चर कर लिया। इंग्लिश ने उन्हें बैटल ऑफ वांडीवाश 1760 में हराया। इंग्लिश ने कैप्चर करा और डिस्ट्रॉय करा आपका पौंडीचेरी, ठीक है, कि तुमने हमारा फोर्ट कैसे कैप्चर करा। और जब आपका सेवन ईयर वॉर खत्म होता है यूरोप में तो एक आपकी ट्रीटी ऑफ पेरिस होती है सत्रह सौ तिरसठ में, जिसकी वजह से आपका तीसरा कर्नाटक का युद्ध भी खत्म होता है। और फ्रेंच आपके रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं कहाँ पे, आपके पौंडीचेरी, कराईकल, माहे और यनम में। ये चारों ही मिलकर आपका पौंडीचेरी बनाते हैं। ये आपके चारों रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, they get restricted कि हम ये यहीं पर रहेंगे और हम और कहीं नहीं जा सकते। ओके, क्लियर है ये चीज? क्लियर है?
तो यहाँ हम आपके जो यूरोपियंस हैं, यहाँ मैं आपका जो एक यूरोपियंस का टॉपिक है ना उसे ख़त्म करता हूँ, और कल से हम आपका जो एक इंडिपेंडेंस मूवमेंट है यानी इंडियन नेशनल मूवमेंट है उसे शुरू करेंगे, उसे भी जल्दी ख़त्म कर देंगे। देखिए एग्ज़ाम में इतना ही बहुत है, और करने जाओगे तो बाकी भी चीज़ें याद नहीं रहेंगी, बहुत सारे सब्जेक्ट्स अभी पढ़ने हैं, ठीक है। लेकिन इससे मैं आपको अगर सच बोलूँ तो आपको इससे लगभग, अ, दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, इस टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चन डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। और बस आपको कैसे याद करना है, पहली बात तो ये आपको ये याद होना चाहिए कैसे कैसे ऑर्डर में। सबसे पहले आई आपकी पोर्टुगीज़, जैसे कंट्रीज़ कौन सी कौन सी आई, फिर आपकी डच आई, फिर आपकी इंग्लिश आई, फिर आपकी कौन सी आई, डैनिश आई, डेन जिन्हें हम कहते हैं, फिर आपकी फ्रेंच आई। और फैक्ट्री एस्टैब्लिश करने का ऑर्डर क्या था, जस्ट इसका थोड़ा सा पी ई डी डैन और आपका एफ, ये आपका फैक्ट्री का ऑर्डर है, ठीक है। और ये आपका कौन सा, कि ये किसका ऑर्डर है आपका, पी डी डी एन, ये उसका कि, अ, कैसे आए कमिंग टू इंडिया, ऐसे आपको एक क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा कैसा क्वेश्चन आ सकता है कि कब फैक्ट्री एस्टैब्लिश, फिर कहाँ पे इन्होंने कैप्चर करा, कहाँ पे इन्होंने रूल करा, वो एक आ सकता है आपको। तो और तो कुछ नहीं आएगा आपको, ठीक है, और तो आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, this is a very very important topic, तो आपको इसको पढ़ना है अच्छे से, ठीक है। और सेशन को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो thank you guys, thank you for liking this session. Please like this video, share this video and subscribe to the channel, and make sure कि आप जो टाइम टेबल है इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर लेके रखें अपने पास, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर लेके रखें। तो मिलते हैं आप लोगों से अब कल, तब तक के लिए bye, take care, all the best and जय हिंद, God bless you all, bye bye, take care, all the best and जय हिंद।